Brought to you by Probo.
ऐसे ही हाँ और ना का गेम है Probo the power of yes and no.
The activity on this platform may be habit forming or financially risky. Participate responsibly.
तो बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Sports Tak पर। IPL 2024 को KKR ने जीता, एक बढ़िया टीम थी KKR की। और अब जब चर्चाएँ होती है कि ipl 2025 के लिए mega auction होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, तो कुछ टीमें ऐसी है, कुछ फ्रेंचाइजी ऐसी है जो चाहती है कि mega auction ना हो, और उसमें KKR भी एक है, क्योंकि KKR को पता है कि उनके पास जो बढ़िया टीम तैयार है उसे वो बरकरार नहीं रख पाएंगे, कई अहम खिलाड़ियों को उन्हें छोड़ना पड़ेगा। ऐसे में हम बात करेंगे उन तीन खिलाड़ियों की जो KKR के हैं, और KKR mega auction अगर होता है तो उन्हें चाह कर भी Retain नहीं कर पाएगा, क्योंकि KKR के पास और बढ़िया बढ़िया खिलाड़ी हैं जो शायद पहले Retain हो जाएं। लेकिन ये तीन खिलाड़ी ऐसे हैं जिन्हें अगर KKR Retain नहीं कर पाया तो franchise दूसरी जो है वो इनको उठाने के लिए पूरी तरीके से तैयार होगी, क्योंकि जिस भी franchise में जाएंगे फ़ायदा वहाँ ज़रूर कराएंगे। तो एक एक करके उन खिलाड़ियों पर नज़र डालते हैं। तो आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं नीतीश राणा के बारे में। पिछला आईपीएल इनके लिए उस हिसाब से नहीं रहा क्योंकि इंजर्ड थे, खेलने के मौके मिले नहीं, जबकि उसले, उससे पिछले सीजन में आपको याद होगा 2023 में 400 प्लस रन थे इनके, कप्तानी करने का मौका मिला था इन्हें KKR के लिए। तो नीतीश राणा टी ट्वेंटी में आपके लिए एक बहुत बढ़िया विकल्प हो सकते हैं। तो शायद KKR की टीम इन्हें Retain ना कर पाए, क्योंकि KKR के पास आप जानते हैं एक से बढ़िया एक खिलाड़ी हैं जिन्हें वो Retain करना चाहेगी। वही श्रेयस अय्यर है वहाँ पर, इवन वेंकटेश अय्यर हैं, इसके अलावा वरुण चक्रवर्ती हो गए, मैं इंडियन प्लेयरों की यहाँ बात कर लूँ, रिंकू हो गए, हर्षित राणा हो गए। तो चाह कर भी शायद अगर नीतीश राणा को Retain ना कर पाए KKR की टीम तो ऑक्शन में इनके ऊपर कई दूसरी टीमें जा सकती है। तो नीतीश राणा एक ऐसे खिलाड़ी हो सकते हैं जो अगर ऑक्शन में आएंगे तो कई टीमें इनको चाहेगी। साथ ही ये खिलाड़ी टी ट्वेंटी में आपको अच्छा वहां पर स्टेबिलिटी भी देता है। आगे बढ़ते हैं, एक और खिलाड़ी के बारे में बात करते हैं, रमनदीप सिंह। परफॉर्मेंस देखिए इनका पिछले आईपीएल का, 14 मैच 125 रन, स्ट्राइक रेट 201.61। स्ट्राइक रेट पर खास तौर पर नजर डालिए, 35 बेस्ट स्कोर, सब कुछ भूल जाइए, स्ट्राइक रेट देखिए, क्योंकि जिस तरीके से रमनदीप का इस्तेमाल किया KKR ने ipl 2024 में, जो परफॉर्मेंस इन्होंने दी, नीचे आते थे 4 बॉल, 5 बॉल, 8 बॉल, 10 बॉल इनको खेलने को मिलती थी और वहां पर ये अपना काम करके चले जाते थे। तो वो फिनिशर वाला अंदाज और टीमों को भा सकता है इनका, तो इन पर भी दाव लगा सकती है अच्छा खासा franchise. अब बात करते हैं एक और खिलाड़ी के बारे में। एक अच्छा विकेट कीपर बल्लेबाज हर franchise को चाहिए होता है, रहमानुल्लाह गुरबाज। इनका इस्तेमाल नहीं कर पा रही थी KKR क्योंकि वहां पर फेल सॉल्ट भी थे। तो अगर वो रहमानुल्लाह गुरबाज को रिलीज़ करते हैं तो कई franchise ऐसी होगी जो इनको उठा लेगी, क्योंकि 2 मैच में 62 रन ही बनाए थे, पिछले आईपीएल में मौका मिला नहीं था। ऐसे में अगर आपने वर्ल्ड कप देखा हो इनका तो वहाँ पर बड़ा ज़बरदस्त अफगानिस्तान के लिए रहे, वन मैन आर्मी रहे वहाँ पर, और रहमानुल्लाह गुरबाज की काबिलियत हर कोई जानता है। तो जिन franchise को एक विकेट कीपर की तलाश होगी वो इनके साथ जा सकती है। तो गुरबाज को खरीदने के लिए भी कई टीमें बेताब होगी। तो KKR के ये तीन खिलाड़ी अगर KKR की टीम इन्हें Retain नहीं कर पाई, ऑक्शन में आए तो इनके ऊपर बड़ी बोली भी लग सकती है। आपको क्या लगता है किस किस टीम में ये खिलाड़ी अगर जाएंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेंगे? कमेंट बॉक्स में बताइए, आप अपने सुझाव दीजिए। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, Sports Tak को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन की घंटी दबाइए। वीडियो अगर आप हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो जरूर कर लीजिए।